आई सुनते हैं कुछ रहस्य भरी कहानी ऐसी ही हॉंटिट स्केरी स्टोरी सुनने के लिए हमारे बूस्ट मोरल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में सबसे स्केरी पार्ट को कमेंट करना ना भूले आई शुरू करते हैं ये कहानी एक छोटे से गाव में रहने वाले किसान हरी सिंग्ग की है हरी सिंग्ग बिहद मेहनती और इमानदार व्यक्ति था उसके पास थोड़ी सी जमीन थी जिसमें वो खेती करके अपने परिवार का पेट पालता था हरी सिंग्गी बड़ी सादारन और शांति पूर्ण ठी लेकिन उसकी पतनी सुनीता हमेशा उससे कहती हरी खेत के अलावा भी कुछ सोचा करो हरी हसते हुए कहता अरे सुनीता तुम समझती नहीं ये खेत ही तो हमारा असली धन है एक दिन हरी सिंग अपने खेत में काम कर रहा था तभी अचानक मौसम बदल गया आस्मान में बादल गिर आए और तेज बारिश होने लगी हरी ने अपने फसल को बचाने के लिए भागते हुए खेत के पास लगे पुराने पेड़ की छाओं में शरन ली तभी बिजली कड़कने की आवाज आए और हरी ने घबरा कर आकाश की ओर देखा उसे लगा जैसे कुद्रत उसे कोई संदेश दे ही हो ए भगवान अब मेरे खेत का क्या होगा उसने डरते हुए कहा सुनीता ने जब ये सुना तो वह भागती हुई खेत तक आय और हरी से कहा तुम क्यों घबराते हो जो होता है अच्छे के लिए ही होता है हरी ने अपने खेत की तरफ देखा और कहा मैंने तो इसे अपना सब कुछ मान लिया था पर शायद भगवान ने मुझे कुछ और सिखाने का इरादा किया है उसकी आखों में आसू थे पर उस पल में उसके चेहरे पर एक नई समझ की चमक भी थी उस दिन के बाद हरी ने अपने खेत के प्रती अपनी निश्था को बनाए रखते हुए जी पर उसमें अंधा नहीं होना चाहिए जीवन में और भी बहुत कुछ है इस तरह हरी सिंग ने अपने जीवन में एक नया अध्याय शुरू किया वह भी अपने खेत में उतनी ही मेहनत करता था पर वह अपने परिवार और समाज के प्रती भी अपनी जिम्मेदारियों को चाट जीपीटी हरी सिंग अब अपने जीवन में एक संतुलन बना चुका था उसने खेती के साथ साथ अपने परिवार और गाउव के लोगों की भलाई के लिए भी सोचना शुरू कर दिया था गाउव में जब भी किसी को मदद की जरूरत होती हरी सबसे पहले खड़ा हो कि तुम गाउव के नए युवा किसानों को मार्क दर्शन दो ताकि वे भी अच्छी खेती कर सकें और गाउव का विकास हो। हरी ने सरपंच की बात को गंभीरता से सुना और विनमरता से कहा सरपंच जी मैं तो एक साधारन किसान हूँ पर अगर मेरी थोली बहुत जानका हरी से किसी का भला हो सकता है, तो मुझे खुशी होगी। अब हरी सिंग गाउव के युवा किसानों को खेतों की देखभाल और आधुनिक खेती के तरीके सिखाने लगा। वह उन्हें समझाता, खेत के साथ साथ हमें अपने परिवार और समाज की भी परवा करनी अगर हम सब एक साथ मिलकर मेहनत करेंगे, तो हमारा गाउव तरक्की करेगा। धीरे धीरे हरी का सम्मान गाउव में बढ़ने लगा। लोग उसकी सलाह मानते और उसे अपने आदर्श की तरह देखने लगे। एक दिन, एक युवक ने आकर हरी से पूछा, चाचा, आपन इतनी सारी मुश्किलों का सामना किया, फिर भी आप हमेशा खुश और शांत कैसे रहते हैं। हरी सिंग मुस्कुराते हुए बोला, बेटा, मैंने सीखा है कि मेहनत करना और भगवान पर विश्वास रखना ही सबसे बड़ी ताकत है। अगर हमारा मन शांत है और हम दूसर की मदद करने के लिए भी तैयार रहता। एक दिन सर्पंच ने गाव में हरी सिंग के सम्मान में एक सभा का आयोजन किया। सभी लोग जमा हुए और सर्पंच ने हरी को मंच पर बुला कर कहा, हरी सिंग आज पूरा गाव तुम्हारे मार्ग दर्शन का आभारी है। तुम असली सम्मान आप सब का है, जिन्होंने मेरी बातों पर विश्वास किया और इस गाव को एक परिवार की तरह बनाया। उस दिन हरी सिंग ने महसूस किया कि सही माईनों में जीवन का असली सुख तब मिलता है, जब हम निस्वार्थ भाव से दूसरों के लिए कुछ कर पा है, सुनीता, और तुम्हारे बिना यह संभव नहीं था, कहानी का ये दूसरा भाग हमें ये सिखाता है कि मेहनत और संतुलन के साथ साथ, दूसरों की मदद और मार्ग दर्शन भी हमें एक सार्थक जीवन की ओर ले जाते हैं। गाव में ही एक किसान था, रामू, रामू स्वभाव से थोड़ा चिर्चिरा था और हर चीज में दूसरों की गलतिया निकालने में विश्वास करता था, वह हरी सिंग की लोग प्रियता से इर्शा करता था और मन ही मन सोचता था, हरी तो मुझ से ज़्यादा कुछ जानता नहीं है, फिर लोग उसकी इतनी इज़द क्यों करते हैं? एक दिन रामू ने अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए गाव के चौपाल में कहा, आप लोग हरी की बातों को क्यों इतना महतवत देते हैं? वह बस दिखावा करता है, उसकी बाते सुनने से कुछ नहीं होगा, म उसने चुप रहना ही बहतर समझा, वह जानता था कि समय सब कुछ सिखा देगा, कुछ महीनों बाद गाव में सूखा पड़ गया, खेतों में पानी की कमी होने लगी और लोग परेशान हो गए, हर कोई चिंतित था कि अब फसल कैसे उगाई जाए, रामू, जो हमेशा हरी क आलोचना करता था, सबसे अधिक चिंता में था क्योंकि उसने हमेशा अकेले ही काम करने की आदत बना ली थी, वह अपनी समस्याएं किसी के साथ साजा नहीं करता था, हरी सिंग ने देखा कि गाव के सभी किसान परेशान है, उसने सोचा कि यह वक्त एक जुट होकर काम करन हैं, रामू ने एक कोने में खड़े होकर यह सब सुना, परंतु उसकी इर्शा ने उसे किसी से मदद मांगने नहीं दी, वह अकेले ही अपने खेत में मेहनत करता रहा, परंतु सूखे के कारण फसल बरबाद होती जा रही थी, एक दिन, हरी सिंग ने रामू को अकेले खेत नहीं चाहिए, हरी, मैं अपनी मेहनत से सब कुछ ठीक कर लूँगा, हरी ने रामू के गुसे को नजरंदाज करते हुए शांति पूरवक कहा, भाई, मिलकर काम करने से हमारी ताकत बढ़ जाती है, यही तो मैंने सीखा है, यह कोई कमजोरी नहीं, बलकि हमारी एकता की शक माफ कर दो, हरी, मैं अपनी गलत सोच के कारण आपसे दूर हो गया था, हरी सिंग ने रामू के कंदे पर हाथ रखते हुए कहा, गलती करना इनसान का स्वभाव है, परन्तु उसे स्वीकार नहीं सच्ची ताकत है, चलो, अब मिलकर इस मुश्किल का सामना करते हैं, उस दि धीले धीले गाउं के हालात सुधरने लगे और सभी किसानों के चेहरों पर खुशी लोटाए, रामू ने एक दिन हरी सिंग के सामने जाकर कहा, हरी, मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा, आपने मेरी गलतियों को माफ किया और मुझे भी, अपने साथ जोडा, हरी ने अप्धा कि सच्ची ताकत एक्ता और सहयोग में ही है, ये कहानी ये संदेश देती है कि अपने भीतर की इरश्या और अहनकार को त्याग कर, मिलकर काम करने से ही समाज में खुशाली आती है, गाउं में सूखे के संकत से उबरने के बाद, हरी सिंग की एक्ता और सहयोग की ने गाव में एक नई उर्जा भर दी थी। लोग अब समझ चुके थे कि आपसी समझदारी और मदद से वे किसी भी समस्या का सामना कर सकते हैं। गाव का महौल खुशनुमा हो गया था और सभी किसान एक परिवार की तरह साथ काम कर रहे थे। लेकिन जीवन में चुनोतियां एक के बाद एकाती ही रहती हैं। एक दिन गाव में अचानक एक नई समस्या उत्पन हो गई। गाव के सबसे पुराने कुए का पानी तेजी से सूखने लगा था। ये वही कुआ था जिससे पूरा गाव पानी की जरूरतें पूरी करता ये खबर सुनकर गाव में चिंता की लहर दोड़ गई। सभी लोग चौपाल में एकठा हुए। सरपंच ने कहा ये कुआ हमारे पूरवजों की देन है। अगर ये सूख गया तो हमें बहुत कठिनाईयों का सामना करना पड़ेगा। हमें तुरंत कुछ उपाय सोचना हो कुछ लोगों ने कहा हरी भाई ये कुआ बहुत गहरा है। इसमें पानी की कमी का कारण क्या हो सकता है। हरी ने विचार करते हुए कहा शायद भूजल स्तर गिर गया है या फिर कुए की सफाई ठीक से नहीं हुई है। हमें पहले कुए की सफाई करनी होगी और उसके पुराना और गहरा था। सफाई के दोरान कई बाधाएं आई परन्तु हरी ने अपने धैर्य और नित्रित्व से सबको हिम्मत दी। सफाई के बाद हरी ने सुझाव दिया हमें अब बारिश के पानी को कुए में संरहीत करने के लिए जल पुनरभरन की व्यवस्था करनी चाहिए। अगर हम सही तरीके से काम करें तो कुए का जल स्तरफिर से बढ़ सकता है। गाव के लोग जल पुनरभरन के नए तरीकों से अंजान थे लेकिन हरी ने धैर्य पुर्वक उन्हें समझाया और खुद सब के साथ मिलकर काम किया। गाव के कुछ बुजुर्गों तुमने कहा, हरी बेटा, तुमने हमारे गाव को नया जीवन दिया है। तुमने न केवल खेतों में, बलकि हमारे मनों में भी नई सोच का बीजबो दिया है। हरी सिंग ने विनम्रता से कहा, दादा जी, ये तो हम सब की एक जुद्ता का परिनाम है। अगर हम मिलकर किसी भी समस्या का सामना करें, तो कुछ भी असंभव नहीं है। जल पुनरभरन की योजना सफल रही और कुछ ही महीनों में कुए का जलस्तर बढ़ने लगा। गाव के लोगों में खुशी की लहर दोड़ गई। सब ने मिलकर एक बड़ा उत्सव मनाने का निर्ने लिया। उ गाव के लोग हरी सिंग का विशेश सम्मान करना चाहते थे। उत्सव में सरपंच ने हरी सिंग को मंच पर बुलाया और कहा, हरी सिंग तुम्हारे ग्यान, धेर्य और नेत्रित्व ने हमारे गाव को नई दिशा दी है। आज हम सभी गर्व से कह सकते हैं कि हम एक मजबू और विश्वास। उत्सव के बाद, रामू, जो कभी हरी से जलता था, उसके पास आया और बोला, हरी, तुमने मुझे और पूरे गाव को एक नई सोच दी है। तुमने हमें सिखाया की समस्याओं से डरना नहीं, बलकि मिलकर उनका सामना करना चाहिए। हरी सिंग ने मुस समस्या का सामना वे मिलकर करते और हर चुनोती को एक नई अवसर में बदलते। इस कहानी का अंतिम संदेश यही है कि जीवन में चाहे कितनी भी कठिनाया आएं, अगर हम एक जुट होकर धर्यों और विश्वास से काम करें, तो हर संकट का समाधान मिल सकता है। हरी सिंग क का मिलकर सामना करते थे और खुशाल जीवन जी रहे थे। हरी सिंग का नाम पूरेक शेत्र में आदर और सम्मान से लिया जाता था। उन्होंने गाव में एकता और परस पर सहयोग की जो भावना जगाई थी, वहब एक परंपरा बन चुकी थी। एक दिन हरी सिंग गाव क चौपाल पर बैठे थे। गाव के बच्चे उनके पास आकर बैठ गए और उनमें से एक बच्चे ने उत्सुकता से पूछा, हरी चाचा आपने इतनी सारी मुश्किलों का सामना कैसे किया। क्या आपको कभी डर नहीं लगा। हरी सिंग ने बच्चों की मासूमित देखक अगर मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, डर तो हर किसी को लगता है। लेकिन अगर हम दिल में साहस और विश्वास रखकर कदम उठाएं, तो डर भी हमारा साथी बन जाता है। जब हम सब मिलकर चलते हैं, तो हमारी एक तह में हर दर और हर मुश्किल से पार ले जाती है। बच्चों में से एक ने चुपचाप कहा, लेकिन चाचा, अगर कोई हम से अलग हो जाए, तो क्या होगा। हरी सिंग ने उसकी ओर देखा और गंभीरता से जवाब दिया, एक पेड़ के मजबूत होने का कारण उसकी जड़े होती हैं। अगर कोई शाखा कमजोर हो जाए, तो पूरा पेड़ उसे सहारा देता है, क्योंकि जड़े सभी को जोड़े रखती हैं। हमारा गाव भी एक पेड़ की तरह है और हमारी एक ता उसकी जड़े हैं। उसी समय सरपंच चौपाल पर आए और बोले, हरी, तुम्हारे जीवन के अनुभव और तुम्हारी बाते हमें हमेशा प्रेरित करती हैं। हम चाहते हैं कि तुम गाव के बच्चों को शिक्षा और जीवन के सबक सिखाने के लिए एक पाटशाला शुरू करो। हरी सिंग ने कुछ पल सोचा और फिर विनम्रता से कहा, सरपंच जी, यह मेरे लिए बहुत बड़ा सम्मान होगा। म हावे न केवल बच्चों को पढ़ाते बलकि उन्हें जीवन के अनुभवों और मूल्यवान शिक्षाओं के बारे में भी बताते। बच्चों के साथ उनका विशेश जुराव हो गया था और धीरे धीरे उनकी पाटशाला पूरे गाव में मशहूर हो गई। कुछ वर्ष किया तुम्हारे साथ और सहयोग के बिना संभव नहीं था। तुमने हमेशा मेरा साथ दिया और इसी कारण मैंने सब कुछ कर पाया। सुनीता की आँखों में आंसु आ गए। उसने कहा हरी तुमने न केवल मुझे बलकि पूरे गाव को अपना परिवार बना लिया। हम स खुशी है कि मैंने आप सब के साथ यह जीवन जिया। मेरी एक आखिरी विनती है कि आप हमेशा एक जोट रहें, मिलकर काम करें और अपने बच्चों को भी यही सिखाएं। गाव के लोगों की आँखें नम थी, वे जानते थे कि वे अपने मार्क दर्शक को खोने वाले ह लेकिन हरी सिंग की शिक्षाएं हमेशा उनके दिलों में जिन्दा रहेंगी। कुछ दिनों बाद हरी सिंग का देहान्त हो गया। पूरे गाव में शोक की लहर फैल गई। लेकिन हरी सिंग के विचार और उनके आदर्श गाव के लोगों के जीवन का हिस्सा बन गए उनके सम्मान में गाव के लोगों ने उनकी याद में चौपाल का नाम हरी सिंग चौपाल रख दिया और पाठशाला को हरी सिंग विद्या मंदिर नाम दिया। हरी सिंग की कहानी ने ये संदेश दिया कि सच्ची सेवा और नित्रित्वव है जो दूसरों को प्रेरित करे और उनके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाए। हरी सिंग ने निस्वार्थ भाव से अपने जीवन को जीकर यह साबित कर दिया कि असली सफलता केवल अपने लिए नहीं, बलकि समाज और लोगों के लिए जीने में है। अंततः, हरी सिंग का जीवन हमें सिखाता है कि एकता, मेहनत, निस्वार्थ थता और प्रेम से हम किसी भी परिस्थिती को बदल सकते हैं। उनका नाम गाव के हर दिल में सदैव जिन्दा रहेगा और उनकी शिक्षाएं हर पीडी के लिए एक प्रेरणा बनी रहेंगी। धन्यवाद। कि एकता है झाल, क्या झाल, कि एकता है, लूम झाल, कि लिए जएकता है उनकी जनकी शिता को हुआ है।